नमस्कार दोस्तों, sanskrit वागीश्वरी कक्षा में आपका फिर से स्वागत है और मैं हूं pratibha arya. दोस्तों, आप में से बहुत सारे दोस्तों की ऐसी रिक्वेस्ट आ रही थी कि प्रजापति सूक्त पढ़ाइए, तो उसी क्रम में आज आपके सामने मैं लेकर उपस्थित हूँ प्रजापति सूक्त। इसके अतिरिक्त जितने भी ऋग्वेद के सूक्त हैं प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, वे सभी वागीश्वरी पर मौजूद हैं। केवल प्रजापति सूक्त नहीं था तो उसे आज मैं लेकर उपस्थित हूँ। दोस्तों, 2nd grade sanskrit परीक्षा कुछ ही समय बाद है, उसके लिए उम्मीद है आप सभी की तैयारी बहुत अच्छी से चल रही होगी। सूक्तों से बहुत ही अनिवार्य रूप से प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए हम शुरू करते हैं। प्रजापति सूक्त। प्रजापति सूक्त दोस्तों, इस प्रजापति सूक्त के अंतर्गत 10.121 हमारे सिलेबस में है। पढ़ते हैं प्रजापति सूक्त, जिसे कि हिरण्यगर्भ सूक्त भी कहा जाता है। ये प्रजापति वे ही प्रजापति हैं जो कि ऋग्वेद के अंतर्गत सृष्टि की उत्पत्ति का कारण माने जाते हैं। ऋग्वेद के 10वें मंडल का 121वां सूक्त है। इसके जो ऋषि हैं वो हिरण्यगर्भ ऋषि हैं। इसके देवता क संज्ञक प्रजापति हैं। इसका जो छंद है, प्रयुक्त छंद, वो त्रिष्टुप छंद है। कुल इसके अंतर्गत मंत्र 10 मंत्र हैं। सबसे पहले तो इसके अंतर्गत ये कह संज्ञक प्रजापति आएगा बार बार, इसे मैं समझा देती हूँ। सबसे पहली बात यह है कि क क जिस प्रकार वर्णमाला के व्यंजनों का प्रतिनिधित्व करता है या वर्णमाला का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक इसी प्रकार ये जो प्रजापति हैं ये संपूर्ण सृष्टि का प्रतिनिधित्व करते हैं। यानी कि जिस प्रकार संपूर्ण वर्णमाला के अंतर्गत क से शुरुआत होती है, ठीक उसी प्रकार सृष्टि की शुरुआत भी प्रजापति से होती है। तो ये हिरण्यगर्भा भी कहे जाते हैं। हिरण्य कहते हैं स्वर्ण को, स्वर्ण रूपी जो स्वर्णांड है उसके अंतर्गत गर्भ में स्थित यदि कोई है तो एक सूत्र, एक मंत्र भी आता है कि हिरण्यमयेन पात्रेण सत्यस्य पिहितं मुखम। वो जो सत्य है स्वरूप ईश्वर है, वो जो सत्य है वो हिरण्यमयेन पात्रेण, हिरण्य कहते हैं स्वर्ण को, स्वर्ण से बने हुए किसी उसके अंतर्गत पिहितम छिपा हुआ है। कुल मिलाकर के जो ये संसार हमको दिखाई देता है ये नहीं, इसके अंदर यानी कि आत्मभूत जो तत्व है वो सत्य हिरण्य पात्र से छिपा हुआ है। तो ये जो क संज्ञक प्रजापति है उनके लिए ही ये सब कहा गया है। तो इसके अंतर्गत बार बार आएगा कस्मै देवाय हविषा विधेम, वो इसीलिए आएगा कि क संज्ञक प्रजापति को मैं नमन करता हूँ, उनके लिए मैं हविषा या हवि प्रदान करता हूँ। तो इसी संदर्भ में हम सभी मंत्रों का एक बार अर्थ देख लेते हैं। पहला मंत्र आता है इसमें हिरण्यगर्भः समवर्तताग्रे भूतस्य जातः पतिरेक आसीत् स दाधार पृथिवीं द्यामुतेमां कस्मै देवाय हविषा विधेम। ये कहते हैं कि अग्रे हिरण्यगर्भः, सबसे पहले हिरण्यगर्भ प्रजापति उत्पन्न हुए। समा अवर्तत पैदा हुए, अग्रे सबसे पहले पैदा हुए कौन? हिरण्यगर्भ नाम के प्रजापति उत्पन्न हुए। फिर कहते हैं जातः एव भूतस्य एका पति आसीत्। जातः एव भूतस्य एकः पति आसीत्, यानी कि उत्पन्न होते ही संपूर्ण जगत के एकमात्र स्वामी बन गए। उन्होंने क्या किया? दधार, धारण किया। किसको? पृथ्वी और द्याम उतेमाम। ये कहते हैं कि पृथ्वीलोक और द्युलोक को धारण कर लिया। तो फिर कहते हैं कस्मै देवाय हविषा विधेम। तो यहाँ दो अर्थ होंगे इसके। पहले तो ऐसे का स्वरूप जो प्रजापति हैं, हम उनके लिए हविषा प्रदान करते हैं या उनको हम अनुष्ठान करते हैं उनके लिए। दूसरी चीज़ यहाँ ये आती है कि जो हिरण्यगर्भ समवर्तताग्रे, जो सबसे पहले हिरण्यगर्भ प्रजापति उत्पन्न हुए, उत्पन्न होते ही संपूर्ण जगत के वो स्वामी हो गए और उन्होंने पृथ्वी और आकाश लोक लोक को मानो थाम रखा है, धारण किया हुआ है। तो कहो उनके अतिरिक्त कस्मई, उनके अतिरिक्त और किस देव की हम पूजा करें, अर्थात और किसको हम माने। तो दो अर्थों में यहाँ कस्मई देवाय हविषा विधेम का प्रयोग किया जाएगा सभी मंत्रों में। तो ये इसका पहला मंत्र था। अगले मंत्र को देखते हैं। दूसरा मंत्र है य आत्मदा बलदा यस्य विश्व उपासते प्रशिसं यस्य देवाः यस्य छायामृतम यस्य मृत्युः कस्मै देवाय हविषा विधेम। ये कहते हैं कि य आत्मदा बलदा, जो आत्मा का और बल का देने वाला है, आत्मा और बल यानी कि प्राणों का देने वाला है, और कहते हैं कि यस्य प्रशिषम उपासते देवाः, यस्य प्रशिषम यानी कि जिसकी आज्ञा को देवगण भी मानते हैं, जिसकी आज्ञा को देवगण भी मानते हैं, या प्रशिषम के दो अर्थ हैं, आज्ञा मानना और प्रशंसा करना, जिसकी देवगण भी प्रशंसा करते हैं और जिसकी आज्ञा देवगण भी मानते हैं। यस्य छायामृतम मृत्यु, उसकी ही छाया अमृत है, और उसको न मानना अर्थात उसकी भक्ति न करना यानी कि उसकी उपासना न करना, उसके समीप न बैठना ही मृत्यु है। कहो कस्मै देवाय हविषा विधेम, उसे छोड़ करके हम किस देव की हवि करें। इस प्रकार ये दूसरा मंत्र था। तीसरा मंत्र देखते हैं, यह प्राणतो निमिषतो महित्वैकैद्राजा जगतो बभूव य ईशे अस्य द्विपदश्चतुष्पदः कस्मै देवाय हविषा विधेमः। ये कहते हैं कि यह यह एक इत महित्वा, एक इत महित्वा प्राणतः निमिषतः, जो स्वयं ही अपनी महिमा से श्वास लेने में अपलक अपलक पलके मारने वाले जो स्वामी बन गया है। कुल मिलाकर यह कि यह प्राण तो निमिषतो, जिनके पास प्राण है और जो निमेष यानी कि पलकों का झपकाना निमेष कहलाता है, ऐसे जिनमें प्राण है और जो पलकों को झपकाते हैं, कुल मिलाकर के ऐसे सभी सजीव।
जिनमें प्राण है, यानी कि अपनी महिमा से वो श्वास लेने वाले और पलकें झपकाने वाले उन सभी का स्वामी बन गया। और फिर क्या कहते हैं, स य ईशे अस्य द्विपदश् चतुष्पद, जो दो पैर वाले और चार पैर वाले, इन सभी के ऊपर, दो पैर वालों पर और चार पैर वाले दोनों पर शासन करता है। जगतः बभूवः इद्राजा, यानी कि उन सभी के ऊपर शासन करने वाला हुआ। इसके लिए ऐसे देव के लिए हम यज्ञ से अनुष्ठान करते हैं और कहो ऐसे देव के अतिरिक्त हम और किसकी हवि करें, यानी और किसके लिए अनुष्ठान और पूजा करें। इस प्रकार ये तीसरा मंत्र था। अगला मंत्र देखते हैं, यस्ये मे हिमवंतो महित्वा यस्य समुद्रा रसया साहुः यस्येमाः प्रदिशो यस्य बाहु कस्मै देवाय हविषा विधेमः। ये कहते हैं इमे हिमवंतो, इमे हिमवंतो यस्य महित्वा आहुः, जिस हिरण्यगर्भ प्रजापति की महिमा को जो ये हिमवंतो, हिम कहते हैं बर्फ को, बर्फ से ढके हुए जो पर्वत हैं, जिस यस्य, जिस प्रजापति की महिमा को ये बर्फ से ढके हुए पर्वत गाते हैं, कहते हैं। और क्या कहते हैं, यस्य समुद्रा रसिया साहुः, और नदियों से युक्त जो ये समुद्र हैं, नदियों से युक्त ये जो समुद्र हैं, इनको विद्वान लोग जिसकी महिमा को देखते हैं, यानी कि समुद्र में और बहती नदियों में विद्वान लोग जिसकी महिमा को देखते हैं, यस्येमा प्रदिशा यस्य बाहुः, ये कहते हैं तो यस्य तस्मै कस्मै देवाय हविषा विधेमः। ऐसे जो प्रदिशा कहते हैं, दिशा और दिशाओं के कोण। दिशा कौन सी, जो उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम है, ये दिशाएं, और प्रदिशा, प्रदिशा यानी इन दोनों दिशाओं के मध्य मध्य जो कोण होते हैं, जैसे आग्नेय कोण है, ईशान कोण है, वायव्य कोण है, ये सारे जो कोण हैं, यानी कि सभी दिशाओं में और सभी कोणों में जिसकी भुजाओं की तरह महत्वपूर्ण है, ये सारी दिशाएं मानो उस प्रजापति की भुजाएं हैं। तो क्या कहा इन्होंने कि जो जिसकी हिम से युक्त पर्वत महिमा गाते हैं, नदियों से युक्त समुद्रों के रूप में विद्वान लोग जिसकी महिमा को देखते हैं, और चारों दिशाओं में और दिक् कोण जिसकी भुजा की तरह महत्वपूर्ण है, ऐसे का स्वरूप ईश्वर की हम पूजा करते हैं, उन्हें हवि प्रदान करते हैं और उनकी आराधना करते हैं। इस प्रकार अगला मंत्र देखते हैं दोस्तों, पांचवा मंत्र, ये न द्यौरुग्रा पृथ्वी च दृढ़ा ये न स्वस्थभितम ये न नाकः यो अंतरिक्षे रजसो विमानः कस्मै देवाय हविषा विधेम। ये न द्योः उग्रा, द्यो कहते हैं आकाश को, जिसने उग्र आकाश को बांध कर रखा, संभाला, और पृथ्वी च दृढ़ा, चलायमान पृथ्वी को दृढ़ किया, फिर कहते हैं स्थिर किया, और ये न स्वस्तभितम नाकः, जिसके कारण स्वर्गलोक भी स्तभित यानी स्थिर हुआ है, जिसके कारण यो अंतरिक्षे रजसो विमाना, जिसके कारण अंतरिक्ष में सूर्य स्थित है, अंतरिक्ष में जल इत्यादि रजकणों का निर्माण करने वाला है, ऐसे कस्मै देवाय हविषा विधेम, ऐसे कस स्वरूप ईश्वर को हम आराधना करते हैं, उसका लिए यजन करते हैं। इस प्रकार ये पांचवा मंत्र हुआ। अगला मंत्र देखते हैं, यम क्रंदसी अवसा तस्तभाने अभ्यक्षेताम मनसा रेजमाने यत्राधि सूर उदितो विभाति कस्मै देवाय हविषा विधेम। ये कहते हैं कि अवसा तस्तभाने रेजमाने क्रंदसी, ये कहते हैं संसार की अवसा, संसार की रक्षा के लिए जिस प्र, यम जिस प्रजापति के द्वारा जो चलायमान द्यू और पृथ्वी लोक है, स्तब्ध माने यानी कि पृथ्वी और द्यू लोक को जिसने स्थिर किया है और जिसके कारण अध्यक्षता मन से रजस माने, जिसे श्रद्धा पूर्वक मन से जिसकी ओर सब देखते हैं, जिस प्रजापति की ओर सब श्रद्धा पूर्वक मन से देखते हैं, यत्राधि सूर्य उदितो विभाति, जिसके आश्रय से ही सूर्य उदित होकर के विभाति चमकता है, उस प्रजापति को छोड़कर अन्य किसकी हम हवि का यजन करें, यानी कि उसका स्वरूप ईश्वर को हम हवि के द्वारा यजन करते हैं। इस प्रकार ये छठा मंत्र हुआ। अगला मंत्र देखते हैं दोस्तों, आपोह यद वृहति विश्वमायन गर्भदधाना जलयन्तिरग्रिम ततो देवानां समवर्तता सुरेकः कस्मै देवाय हविषा विधेमः। ये कहते हैं कि यत गर्भा, ये कहते हैं यत गर्भा दधाना आपः अग्नि जनयन्ति, आपः अग्नि जनयन्ति ह विश्वम आयन। देखिए, जिस गर्भ में धारण करते हुए अग्नि उत्पन्न हुई, यत वृहति विश्वमायन यानी कि जिस गर्भ में धारण होते हुए, यद यानी कि जिस गर्भ में धारण होते हुए अग्नि उत्पन्न करते हुए उस महान जल अंतरग्निम जलों ने ही संपूर्ण विश्व को पर्याप्त कर लिया। गर्भदधाना संपूर्ण विश्व जल राशि से इस पृथ्वी को व्याप्त कर लिया। देवताओं का एकमात्र ततो देवानाम समवर्तत सुरेक यानी कि उन देवताओं का एकमात्र प्राण तत्व उत्पन्न हुआ और उस प्राण तत्व देवता की हम हवन से पूजा करें। यानी कि ये कहना चाहते हैं कि जो हिरण्यगर्भ प्रजापति है उसके गर्भ में धारण होते हुए जो अग्नि इत्यादि जो पंच महाभूत हैं उनको उत्पन्न किया और उन जो महान वो जो जल है उनके द्वारा ही सृष्टि के आरंभ में संपूर्ण विश्व को व्याप्त कर लिया गया। यानी कि ये कहना चाहते हैं सृष्टि उत्पत्ति के विषय में कि जब जल उत्पन्न हुआ सबसे पहले चारों ओर पृथ्वी को व्याप्त करके, तभी आगे की संततियों की संभावना हुई, क्योंकि जल ही जीवन होता है। तो जल की उत्पत्ति और उसके अंतर्गत अग्नि का आधान इन पंच महाभूतों के विषय में यहाँ बताया गया है। अगला हम मंत्र देखते हैं दोस्तों, इसका आठवां मंत्र ये कहते हैं, यश्चिदापो महिमा पर्यपश्चत दक्षम दधाना जनयंतर्यज्ञम यो देवेष्वधि देव एक आसीत कस्मै देवाय हविषा विधेम। य महिमां दक्ष दधाना, य महिमां दक्ष दधाना, ये कहते हैं अपनी महिमा से जिस जो अज्ञात नाम वाले प्रजापति हैं उनकी सृष्टि सामर्थ्यवान प्रजापति को बीज रूप में धारण करने वाली है। यानी कि जिसकी महिमा से एक प्रकार से सृष्टि का बीज रूप उत्पन्न हो जाता है, बीज रूप के रूप में वो आती है और यज्ञ से परिलक्षित विकार समूह को उत्पन्न करते हुई यो देवेश्वधि देव एकम, और जो देवताओं का एकमात्र प्राण तत्व है या एकमात्र श्रेष्ठ देव है, उसे छोड़ करके हम किसे यजन करें। यानी कि ये कहना चाहते हैं कि जो अनिर्ज्ञात नाम वाले हैं, जिनका नाम भी नहीं है कोई, यश्चिद आपो महीना पर्य पश्चात, चारों ओर जिन्होंने आप यानी जल की महिमा को देखा, दक्षम दधाना जनयंतिर यज्ञम, और यानी कि सृष्टि के आरंभ में सामर्थ्यवान जो प्रजापति है उसको बीज रूप में धारण करने वाली यज्ञ से संपूर्ण विकार समूह को उत्पन्न करती हुई जो जल राशि है, कुल मिलाकर के सारे जो पंचभूतों की उत्पत्ति हुई है वो यज्ञ से हुई है, और वहां से जो उत्पन्न हुई है उस जल राशि के चारों ओर संसार में परिव्याप्त होते हुए देखा। और जो इस प्रकार का यो देवेशु अधिदेव एव आसीत, और जो उन सभी देवताओं में सर्वश्रेष्ठ है उसका स्वरूप ईश्वर की हम प्रार्थना करते हैं, उसके लिए यजन करते हैं। अगला मंत्र देखते हैं दोस्तों, मानो हिंसित जनित या पृथिव्या यो वा दिवम सत्य धर्मा जजान यश्चाप चापश इंद्रा वृहतिर्जजान कस्मै देवाय हविषा विधेम। ये कहते हैं न मा हिंसित या पृथ्वी जनिता, जो भूमि, ये कहते हैं अर्थात जो भूमि के जनक है, यो मा हिंसित जनिता या पृथ्वी, जनिता या पृथ्वी, जो भूमि के जनक हैं, जो सत्यधर्मा जजान, जो सत्यधर्मा है और द्युलोक को तथा जो विशाल जल राशि है उसको उत्पन्न किया है उन्होंने, जो पृथ्वी को उत्पन्न करने वाले हैं, सत्यधर्मा है, जजान यानी कि स्वयं उत्पन्न हुए हैं, और दिवम यश्चा चंद्रावृहतिर्जजान, ये कहते हैं कि जो विशाल जल राशि है, विशाल जल राशि को जिसने उत्पन्न किया है वो मानो हिंसित, वो हमारी हिंसा न करे। यानी कि प्रजापति से ऐसी प्रार्थना की जा रही है कि आप ही हो जिन्होंने पृथ्वी को उत्पन्न किया है, आप ही सत्य धर्मा हैं और संपूर्ण जितनी जल राशियां हैं उनको आप ही ने उत्पन्न किया है, तो आप हमारी हिंसा मत कीजिए। इसीलिए इसीलिए आपके रक्षा के लिए हम आपसे स्तुति करते हैं कि कस्मई देवाय हविषा विधेम का स्वरूप आपके प्रजापति की हम स्तुति करते हैं। अगला मंत्र देखते हैं दोस्तों। प्रजापते न त्वदेतान्यन्यो विश्वा जातानि परिता बभूव यत् कामास्ते जुहुमस्तन्नो अस्तु वयम स्याम पतयो रयीणाम। ये कहते हैं कि हे प्रजापति, प्रजापति तुमसे भिन्न कोई भी न त्वदेद अन्यो विश्वा, इस संपूर्ण विश्व में तुमसे भिन्न ऐसा कोई नहीं है जो भूतों को चारों ओर से सर्वतोभावेन व्याप्त करता है, यानी कि सब आपसे उत्पन्न हुए हैं और आपके अंदर ही सब समाये हैं। ऐसे जो प्रजापति आप हैं, यत् कामास्ते जुहु तन्नो अस्तु, यत् कामास्ते जिस जिस पदार्थ की कामना वाले होके जुहू हम सब हवन करते हैं, यजन करते हैं, तन्नो अस्तु वे सभी कामनाएं हमारी पूर्ण होवें। इसीलिए वयम श्याम पतयो रयीणाम, और हम क्या करें, वयम श्याम हम हो क्या, पतयो रईणाम, रई कहते हैं धन को, हम बहुत सारे धनी धन के स्वामी होवें। तो इस प्रकार प्रजापति से यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि संपूर्ण विश्व में आप सभी चीज़ों को उत्पन्न करके यहाँ विद्यमान हो, उत-, उत्पन्न होते ही आप सभी के स्वामी हो गए। इसलिए हम आपसे ऐसी कामना करते हैं कि जिस जिस भी कामना वाले होकर के हम आपका यज्ञ, यज्ञ करें, पूजा करें, आपको माने, स्तुति करें, वो सारी कामनाएं हमारी पूर्ण हो और हम धन और संपत्तियों के स्वामी हों। धन संपत्ति यहाँ करेंसी मुद्रा से नहीं है, धन मतलब एक जो स्त्री, बच्चे, ये सब भी धन होते हैं। सत्य भी धर्म होता है, धन होता है, धर्म भी धन होता है, इन सभी सारे धन हमको प्राप्त होवे। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने ये प्रजापति सूक्त और उसके दसों मंत्रों को देखा है। अब हम इसकी कुछ विशेषताएं देख लेते हैं जहां से प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए इसमें कहा गया है सबसे पहले कस्मै देवाय हविषा विधेम, ये इसकी सूक्ति है जो कि सीधे सीधे पूछी जा सकती है कि सृष्टि के प्रारंभ में सर्वप्रथम हिरण्यगर्भ ये उत्पन्न हुआ था, इसलिए हम का स्वरूप प्रजापति की स्तुति करते हैं, उनके लिए यजन करते हैं। दूसरा कहते हैं कि हिरण्यगर्भ समव अर्त समवर्तते ताग्रे, यानी कि अग्रे अवर्तत, यानी कि सर्वप्रथम हिरण्यगर्भ उत्पन्न हुआ। भूतस्य जाता पतिरेक आसीत, यानी कि प्राणियों में सबसे पहले वो उत्पन्न हो गया।
और उत्पन्न होते ही संपूर्ण जगत का स्वामी हो गया। अगला कहते हैं प्रशिसम प्रशिशम यस्य देवाः, और जिसकी प्रशंसा देवता भी करते हैं या जिसकी आज्ञा देवता भी मानते हैं। अगली उसकी विशेषता है कि यस्य छाया अमृतम यस्य मृत्यु, जिसकी छाया अमृत है और जिसको ना मानना, जिसकी छाया प्राप्त न करना, यानी कि जिसकी कृपा स्तुति इत्यादि प्राप्त न करना ही मृत्यु आदि दुख का हेतु है। अगला कहते हैं कि यस्य में हिमवंतो महित्वा, और ये जो हिम से युक्त सारे पर्वत हैं वो उसकी महिमा का गान करते हैं। किसकी? प्रजापति की महिमा का गान करते हैं। अगला कहते हैं यो अंतरिक्षे रजसो विमान, जिसने अंतरिक्ष इत्यादि में रजादि कणों को उत्पन्न किया है वो कौन है? प्रजापति है। या देवे स्वादि देव एक आसीत, वो देवों का भी देव जो सर्वप्रमुख देव है वो एक ही देव उत्पन्न हुआ था, आसीत था। तो यहाँ पर ये इसके सभी कार्यों को गिनाते हैं, जैसे पृथिव्या जनिता, पृथ्वी के, पृथ्वी जिसके द्वारा उत्पन्न की गई, दिवम जजान जिसने अंतरिक्ष इत्यादि को बनाया, चंद्राह आपह चंद्रमा आप यानी जल को जजान उत्पन्न किया, और हिरण्यगर्भ इसको कहते हैं प्रजापति को। सत्यधर्मा बलदा आत्मदा भी किसके नाम है? प्रजापति के। सत्य इत्यादि धर्मों को उत्पन्न करने वाला, बल शक्ति इत्यादि प्रदान करने वाला और आत्मदा आत्मा का दान देने वाला। इस प्रकार से ये प्रजापति के बहुत सारे विशेषण यहाँ प्रयुक्त किए गए हैं। और इस प्रकार हमने दोस्तों प्रजापति सूक्त लगभग पूरा पढ़ लिया है, लगभग नहीं पूरा ही पढ़ लिया है, एक पॉइंट एक सौ इक्कीस। और मैं समझती हूँ कि जो भी प्रजापति सूक्त के अंतर्गत जो प्रश्न पूछे जाएंगे इसके अंतर्गत ही पूछ लिए जाएंगे, इसके बाहर कुछ आने की संभावना है ही नहीं, यानी कि जो आज हमने डिस्कस किया है इसी में से पूछ लिए जाएंगे। तो जो प्रजापति सूक्त जिन भी विद्यार्थियों को थोड़ा कठिन लग रहा था, जिन भी साथियों को, तो मुझे लगता है आपके लिए इसकी उपयोगिता सिद्ध हो पाएगी। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए अगला वीडियो किस पर चाहते हैं, और अपने मित्रों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।